तो स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए वीडियो में। और आज हम लेकर के आए class 12 English 100 मार्क्स का नेक्स्ट चैप्टर जो कि है The Artist. जी हाँ, The Artist को हिंदी में कहते हैं कलाकार। तो देखिए यह एक शॉर्ट स्टोरी है। क्या है? Short story. अगर आपसे पूछेगा कि बताइए The Artist नाम का जो चैप्टर है वो स्टोरी है कि ऐसे है कि स्पीच है, तो आप क्या पिक करेंगे, क्या टिक करेंगे? टिक करेंगे कि यह एक स्टोरी है। चलिए तो बिना देर के हम लोग इसके बारे में थोड़ा सा समझ लें। देखिए The Artist नाम का जो चैप्टर है जिसका हिंदी हुआ कलाकार, इसके राइटर हैं Shiga Naoya. ठीक है, Shiga Naoya the artist नाम के चैप्टर के राइटर हैं। ये कहाँ के रहने वाले हैं? जापान के रहने वाले हैं। कहाँ के? जापान के। और इनकी जन्म की बात करें तो 20 फरवरी 1883 को इनका जन्म हुआ था। और इनकी मृत्यु की बात करें तो 21 अक्टूबर 1971 को इनकी मृत्यु हो गई। Short writer of twenty century बोले तो यह 20वीं सदी के एक लघु कथाकार भी थे। अब बात करते हैं इनकी शिक्षा दीक्षा कहाँ से रही, तो एजुकेशन की बात करें तो द यूनिवर्सिटी ऑफ टोक्यो, यानी टोक्यो से ये पढ़ाई किए थे। अगर इस चैप्टर का पूरा व्याख्या एक लाइन में अगर हम बताने की कोशिश करें तो यहाँ पर देखिए लिखे हैं फुल एक्सक्यूज, यानी पूरा व्याख्या। How are the talents of an adult wasted, यानी कैसे एक युवा की टैलेंट को बेकार किया जाता है, इस चैप्टर में पढ़ना है। तो बिना देर किए चलिए देखते हैं, let's go to start.
So finally the artist नाम का जो चैप्टर है इसकी स्टार्टिंग यहाँ से हो रही है। और हम आपको बता दें कि इसकी प्रत्येक लाइन को, यानी इस The Artist नाम के जो चैप्टर है इसके प्रत्येक लाइन, प्रत्येक पैराग्राफ को हिंदी में करके आपको बहुत ही आसान करके समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और मुझे पूरा विश्वास है कि जब ये आप समझ लेंगे तो इससे रिगार्डिंग जो भी क्वेश्चन होगा उसका आंसर देने में आपको एक परसेंट भी हेजिटेशन नहीं होगी। So without any late let's go to start to understand at each and every of the statement, every of the line. So देखिए यहाँ से, the artist is a short story. The artist यह एक चैप्टर का नाम है, यह एक शॉर्ट स्टोरी है। क्या है? यह एक लघु कथा है, रिटन बाय जापानीज ऑथर। किसके द्वारा लिखा गया है? जापानी ऑथर के द्वारा। ऑथर का मतलब होता है लेखक, यानी कि और जापान, जापान में रहने वाले को जापानीज बोला जाता है। जिस तरीके से हम लोग इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में रहने वाले को इंडियन बोला जाता है, उस तरीके से जापान में रहने वालों को जापानीज बोला जाता है। तो रिटन बाय जापानीज ऑथर किसके द्वारा लिखा गया है? जापान के लेखक के द्वारा। अब बात आती है कि जापानीज ऑथर का नाम क्या है, तो Shiga Naoya. तो क्लियर सी बात है कि the artist is a short story, जो आर्ट, The Artist नाम का जो चैप्टर है यह एक लघु कथा है जो जापानी ऑथर के द्वारा लिखा गया है और उस जापानी ऑथर का नाम क्या है? Shiga Naoya. ठीक है, सो, बिना देर के हम लोग अगला लाइन देखेंगे। This story reflects the old thinking of teachers and parents towards student. इसका अगर हिंदी की बात करें तो दिस स्टोरी मतलब होता है यह कहानी, रिफ्लेक्ट्स मतलब दर्शाती है, द ओल्ड थिंकिंग मतलब पुरानी ख्यालात को, पुरानी सोच को, ऑफ टीचर्स मतलब शिक्षक के, पेरेंट्स मतलब माता पिता के, टुवर्ड्स स्टूडेंट मतलब छात्र के प्रति। तो कुल मिला जुला कर इसकी हिंदी की बात करें तो यह कहानी छात्रों के प्रति शिक्षक और माता पिता की पुरानी सोच को दर्शाती है। यह कहानी, दिस स्टोरी, ठीक है ना, रिफ्लेक्ट्स दर्शाती है, टुवर्ड्स स्टूडेंट्स छात्र के प्रति, द ओल्ड थिंकिंग पुरानी सोच को, पुरानी ख्यालात को शिक्षक और माता पिता के। ठीक है, अब अगला लाइन देखते हैं। अब अगला लाइन देखेंगे। टीचर्स एंड पेरेंट्स शिक्षक और माता पिता, थिंक सोचते हैं, डैट कि डूइंग एनीथिंग कुछ भी करना, अदर देन स्टडीज यानी पढ़ाई लिखाई को छोड़कर कुछ भी करना, देन मतलब को छोड़कर, ठीक है ना, तो पढ़ाई लिखाई छोड़कर कुछ भी करना is a waste of time, समय की बर्बादी है। तो चलिए अब हम लोग अगला लाइन को देखते हैं। इन दिस स्टोरी, इस कहानी में, Sebi is a twelve years old school going student. अब देखिए इस कहानी में, इन दिस स्टोरी का मतलब होता है इस कहानी में सेबी नाम का एक लड़का रहता है, ठीक है ना, is a twelve year old यानी कि बारह साल का लड़का रहता है। ये जो सेबी नाम का लड़का है वो बारह साल का लड़का रहता है। स्कूल गोइंग स्टूडेंट जो विद्यालय जाने वाला विद्यार्थी रहता है, ठीक है। देखिएगा, हु वाज वेरी फैसिनेट, जिसको काफ़ी लगन है, वेरी फैसिनेट मतलब काफ़ी लगन थी, अबाउट कलेक्टिंग गार्ड्स को क्या चीज़, लौकी इकट्ठा करने में, हैड नो इंटरेस्ट और उसको कोई इंटरेस्ट नहीं था यानी कोई दिलचस्पी नहीं थी, इन रीडिंग एंड प्लेइंग खेलने और पढ़ने में, यानी प्लेइंग माने खेलना, रीडिंग मतलब पढ़ना, यानी खेलने और पढ़ने में उसको कोई लगन नहीं थी, कोई इंटरेस्ट नहीं थी, कोई दिलचस्पी नहीं थी, ठीक है। अब मैं इसको आगे बढ़ता हूँ और समझाता हूँ। विद द स्टूडेंट्स विद्यार्थियों के साथ, आफ्टर क्लास क्लास के बाद, ही ऑलवेज वांडर्ड, ठीक है, ही ऑलवेज वांडर्ड का मतलब ये हुआ, वांडर मतलब हमेशा सोच सोचते रहने का कहा जाता है वांडर, मतलब उसका दिमाग कभी इधर उधर मतलब जाना, ठीक है ना। देखिए थिंक मतलब भी होता है सोचना, लेकिन यहाँ पर वांडर का प्रयोग इसलिए किया जाता है क्योंकि उसका दिमाग एक जगह नहीं चारों तरफ माने जा रहा है, तो इसलिए ही ऑलवेज वांडर्ड, वो हमेशा सोचता रहता था अबाउट द सिटी यानी कि शहरों के बारे में, इन सर्च ऑफ गार्ड्स कि हमें लौकी कहाँ मिले, यानी इन सर्च ऑफ गार्ड यानी कि लौकी की खोज में हमेशा शहरों के बारे में सोचता रहता था।
अब आगे देखिए, ही use to roam everywhere, वो हर जगह घूमता था, इन सर्च ऑफ गार्ड, यानी लौकी की तलाश में। बट लेकिन what ever Sebi was doing, जो कुछ भी सेबी कर रहा था, his parents and teachers did not like it, लेकिन उसके माता पिता और उसके शिक्षक उसको पसंद नहीं करते थे। Sebi's parents did not want to hear any complaint. देखिए जो सेबी के पेरेंट थे, सेबी के जो माता पिता थे, वो किसी तरह का कंप्लेंट नहीं सुनना चाहते थे अगेंस्ट सेबी, यानी सेबी के खिलाफ। ठीक है, सेबी के जो माता पिता थे वो सेबी के खिलाफ किसी तरह का भी कंप्लेंट सुनना पसंद नहीं करना चाहते थे। ठीक है, वंस अपन ए टाइम, एक बार की बात है, सेबी बाइस गार्ड, सेबी ने लौकी खरीदा फ्रॉम एन ओल्ड लेडी, ठीक है ना, एक बूढ़ी औरत से, एंड और टेक्स इट टू स्कूल, और इसको उस लौकी को क्या किया, उस कद्दू को क्या किया, लेकर के गया विद्यालय। ही स्टार्ट पॉलिशिंग, और उसको पॉलिश करना शुरू कर दिया। The gourd under his desk, और उसी लौकी को डेस्क के नीचे पॉलिश करना शुरू कर दिया। एट द सेम टाइम, उसी समय हिज क्लास टीचर कैसेस, उसी समय जब वो डेस्क के नीचे वो सेबी नाम का लड़का लौकी को ले जा करके पॉलिश कर रहा था, तब तक कि उसी समय उसके क्लास टीचर जो है ना पकड़ लिए हैं। सेबी विथ रेड हैंडेड, यानी सेबी को रंगे हाथ पकड़ लिए। And is very angry at Sebi, और वो सेबी के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रोधित हुए। कौन? शिक्षक। ठीक है, अब चलिए थोड़ा सा आगे अब हम बढ़कर आपको समझाने की कोशिश करते हैं। द टीचर स्नेस्ड, शिक्षक ने छीन लिया द गार्ड, कद्दू को फ्रॉम सेबीज हैंड, यानी सेबी के हाथ में जो कद्दू था उस सेबी के हाथ से कद्दू को छीन लिया। कौन? शिक्षक। एंड और वेंट टू सेबीज पेरेंट्स, और सेबी के माता पिता के पास चला गया। एंड और टुक सेबीज अल्सो, और सेबी को भी साथ लेकर के गया। एंड फील्ड ए कंप्लेंट, और सेबी के प्रति कंप्लेंट दर्ज किया। ऑन दिस कंप्लेंट, इस कंप्लेंट पर सेबीज पेरेंट्स, सेबी के माता पिता स्कॉल्डेड, बहुत ही बुरी तरीके से डांटा, एंड रिप्रीमेंडेड, और पूरी तरीके से फटकार लगाया, बुरी तरीके से फटकार लगाया, बुरी तरीके से डांटा हिम उसे, एंड और ब्रोक द गार्ड, और कद्दू को तोड़ दिया। अब आगे देखिए, दस वी सी डैट, इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि टीचर्स एंड पेरेंट्स, शिक्षक और माता पिता, डिस्ट्रॉयज हिज टैलेंट, बच्चे के टैलेंट को ख़त्म कर देता है, विदाउट केयरिंग, बिना ध्यान दिए, फॉर द वेलफेयर of the children. बच्चों के हित में परवाह न करते हुए उसके टैलेंट को पूरी तरीके से ध्वस्त कर देता है। कौन? तो शिक्षक और माता-पिता। This is an injustice, यह एक अन्याय है। इसलिए हम लोग कभी भी अगर कोई भी बच्चा अगर विद्यालय में पढ़ने के लिए आ रहा है, अगर हम लोग शिक्षक हैं, ठीक है, अगर कोई बच्चा पढ़ने के लिए आता है तो अगर कोई कला दिखा रहा है, या फिर हम लोग अपने घर में अगर बड़े भाई हैं, अगर छोटा भाई जो है अगर पढ़ाई कर रहा है, स्कूल जा रहा है, स्कूल से आ रहा है, अगर घर पर कोई कलाकारी दिखा रहा है तो उसकी कला को देखिए, समझिए, समझने की कोशिश कीजिए कि वो बच्चे आखिर करना क्या चाहता है, कौन सा डिज़ाइन दिखाना चाहता है। थोड़ा सा उसे सृजन करने को, उसको क्रिएटिव माइंड बनने का मौका दिया जाए, उसके साथ अन्याय न किया जाए। जिस तरीके से इस बच्चे के साथ अन्याय किया गया कि वो कद्दू के जो मान लीजिए कि जो कद्दू था उसके ऊपर वो पॉलिश करता था या पॉलिश करके कुछ अलग डिज़ाइन करना चाहता था या वो क्या करना चाहता था, उसकी मनोभावना को ना शिक्षक समझा और ना ही उसके माता-पिता, और उसके टैलेंट के साथ वो लोग खेल गया। तो ये तो एक अन्याय है ना जी। तो इसलिए मतलब इस तरीके से किसी भी बच्चों के साथ उसके टैलेंट के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, यह एक अन्याय है, ठीक है।
तो उम्मीद करते हैं कि ये चैप्टर बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।